हेलो फ्रेंट्स तु कैसे आप सभी आई होप के सब बढ़िया होंगे तो आज मैं आप सभी के लिए को न्यू जॉब लेकर आगे हूँ और यह वाली जॉब आप सभी के लिए बहुत जादा इंट्रस्टिंग होने वाली है और यहाँ पर मैं अभी बात करूँ तो यह वाली जो जॉब होने वाली है यह डेटा एंट्री की जॉब होने वाली है आप सभी के लिए और यह बहुत इंट्रस्टिंग जॉब यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी अप्लाई करना होगा रिजुमें कहांपर यह पो अपर सब कूछ रिटेल बशना करना हुए वह सब कि दो सब डोलटेंगे बस करना एकाया कि जो भी में चल्ट करो सकते तो ऐसा नहीं होता है guys, आपको पूरी वीडियो सुरू से लेकर end तक देखनी होगी, ठीक है, तो ये गलती मत करना कि skip करके हम आगे चलके अपना main उस पर जाते है, form पर भर लेंगे, ठीक है, तो ऐसा बिल्कुल भी मत करना क्योंकि मैं आपको बिल्कुल point to point चीज़े बताने वाला हूं, तो चलिए अभी मेरी mobile के screen पर, so guys, जैसा कि आप मेरी mobile के screen पर देख रहे हैं, कुछ इस तरीके का interface आपको देखने को मिल जाएगा, जिसका link में ने अपने video के description ने दे दिया है, तो वहाँ से जाके आप इसको check out कर सकते हैं, तो जब आप link पे click करेंगे, तो य यहाँ पर जो है about company में इन्हों ने दिया हुआ है, विनीटा मार्केटिंग की यह job है, ठीक है, जो इनकी company का नाम है, विनीटा मार्केटिंग है, ठीक है, salary इसमें कितनी होगी, वो समय आगे आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले job detail की बात कर लूँ, तो जहाँ पर अग जो जो जॉब लोकेशन है उसकी बात करता हूँ, गाजयबाद, फरीदाबाद, गुडगाउं और यहाँ पर गुरुगराम, ग्रेटर नोईडा, डेली, NCR में अगर आप रहते हैं, तो इस जॉब का एपलाई करने के लिए अप अलीजीब है, ठीक है, और यह जो है, टेम स्किल्स है, जो आपके अंदर होनी चाहिए, अधर स्किल्स की बात करने हैं, तो इमेल सपोर्ट, टाइपिंग, टाइपिंग स्पीड, हॉम पेज, जो पार्ट टाइम, वोइस कॉल, नॉन वोइस, एमेस ओफिस, पार्ट टाइम, ओफिस कॉर्डिनेशन, ओफिस असिस्टेंड, वक फ्रॉम, जो बैक हैं, एक्सेल, और ओफिस अड्मिस्टेशन, तो यह सब चीज़ें यहां पर बताई हुए, इन्होंने बात करूँ, जॉब डेस्क्रिप्शन की, वोट विल यू दू, आपको काम क्यों करना होगा, ठीक है, यहां पर जो है, अरजेंट थाइरिंग चल रही है, फो कंप्यूटर, डेटा एंट्री, ओपरेटर, बेसिक्स, टाइम पी, तो यह बहुत सारी डिफ्रेंट टेक्रीज है, जहां पर इनकी जरूरत है, ठीक है, आप लोग ही, तो यहा देतर, फ्रोड जॉब में देखने को मिलता है, कि आपको टार्गेट जॉब देता है, ठीक है, और यहां पर जो आपकी कोई टाइम बाउंडेशन भी नहीं है, ठीक है, तो यह एक बहुत अच्छी बात यहां पर आपको देखने को मिल जाएगी, इंडस्ट्री टाइब आ यहां पर कस्टुमर सक्सेस, सर्विस एन उपरेशन का होने वाला है, रोल आपका जो होगा, बैक ओफिस का होगा, और अधर भी हो सकता है, रोल जो होगी, आपका बैक ओफिस की होगी, ठीक है, यानि कि आप घर पर बैट कर आम से खाम करना, कोई दिक्कत नहीं पर आपको देखने को मिल जाएगी, देन उसके बाद यहां पने में बात कुरूँ, इसको एपलाई करने की, तो यहां पर सिंपली क्या करना है, अपलाई बटन पर जब आप क्लिक करेंगे, ओके, तो यहां पर जो है, आपको जो है, गूगल से साइन इन कर लेना है, या फिर आपकी पहले सी नौकली.com पर है, तो महां से जाके आप इसको चेको कर सकते हैं, ठीक है गाई, तो यहां पर जो है, मैं continue कर देता हूँ, अपनी email ID से, तो यह verify कर रहा है, जब verify कर लेगा, ठीक है, तो यहां पर जो है, आपको अपना full name यहां पर दिखना है, और यहां पर आपको email data entry का resume कैसे बनता है, या तो आप YouTube पर भी इसको search कर सकते हैं, कि how to make data entry resume, या फिर आपको जो मैं बता दू, आपके पास computer knowledge, data entry में जो काम होता है, वो जादे तो computer का होता है, computer के अंदर क्या क्या software आता है, MX Excel आता है, ठीक है, presentation के लिए, तो वो वाले software आपको जो है, आने चा चारा समझ गया है, कि आपका resume में जो है, बहुत बहुत होना चाहिए, आपर, ओके, जब आप इसको कर लेंगे, तो आपको simply upload resume में पर click करना है, जब आप इस पर click करेंगे, तो doc file में जो है, उस resume में को आपको upload करना है, जिसकी 2 MB ही होनी चाहिए, size, ठीक है, PDF जो है, 2 MB तक resume को देख कर, ठीक है, फिर आपको जो भी इनका session होगा, वो उसमें बात आ देंगे, कि आपको कब से joining करनी है, क्या इनका process होगेगा, ठीक है guys, अगर आपको इस related कोई भी problem आती है, तो मेरे comment section में जाके, आप comment करके, मुझसे पूझ सकते हैं, या फिर मेरे instagram पर follow करके, पर time लिया करिए, ओके, तो guys, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो जरू से like कर देना वीडियो को, जो भी channel पर नए है, channel को subscribe करके, जो है bell icon click पर button पर दबा देना, ठीक है, तो मैं मिलूँगा आपसे अगली next video में, जो आपकी ऐसी help करती रहे, वीडियो में सो